बॉलिवुड एक्टर गोविंदा की भांजी रागिनी खन्ना फाइनली शादी करने जा रही है। 35 की उम्र में रागिनी ने अब शादी करने का फैसला कर लिया है। TV एक्ट्रेस रागिनी खन्ना अपने शो ससुराल गेंदा फूल के लिए जानी जाती है। हाला की रागिनी लंबे समय से स्क्रीन से गायब हैं। लेकिन अब नई रिपोर्ट्स की माने तो रागिनी खन्ना जल्द ही शादी के बंधन में बनने वाली है। रागिनी खन्ना को शो ससुराल गेंदा फूल से फेम मिला। इस शो ने उन्हें घर घर में पॉपिलर कर दिया। रागिनी दस साल से जादा समय से इंडस्ट्री में एक्टिव हैं। अब वो अपने पर्सनल लाइफ पर भी फोकस करना चाहती है। टाइमस ओफ इंडिया को दिये गए इंटर्वियो में उन्होंने कहा। मेरी माने घर में लगभग मैरेज ब्यूरो खोल रखा है। वो मेरे लिए प्रपोजल्स देख रही हैं। मुझे लगता है कि अब ये शादी के लिए सही समय है। उम्मीद है कि ये जल्दी होगा। बता दें कि रागिनी ने अपने करियर की शुरुआत में बहुत सारे हेल्थ इशूज फेज किये थे। और वो हॉस्पिटलाइजड भी हो गई थी। लेकिन आब वो ठीक हैं और अब अपना घर बसाना चाहती हैं। वेल फिलहाल रागिनी के शादी के फैसले पर आप क्या कहेंगे। बताएं हमें कॉमेंट सेक्षन में। और भी ऐसी ही लेटिस्ट अपडेट्स के लिए देखते रहें बॉलिवुड राइड्स।